यहां पे डिवान मैस्कुलाइन को इतना जबर्दस्त आपको खोने का डर है क्योंकि कहीं न कहीं इनको समझ में भी आ चुका है कि आप इनके ट्विन फ्लेम हो और आपसे ये इनसान प्यार करने लगा है ये इतना आपसे प्यार करता है लेकिन प्यार भी यहां पे इगो से operate कर रहे हैं, यहां पर कोई भी unconditional love नहीं है यहां आपकी future की कोई setting नहीं है, आपके भावनाओं से इनको कोई लेना देना नहीं है, यह already एक married person की energy दिख रही है the emperor, ओके हो सकता है 40 के उपर इसकी age हो यह इनसान अपने manipulation से बिल्कुल आपको connected रखना चाता है आपकी उर्जा को यह महसूस करना चाता है, आपकी भावनाओं से इनको कोई लेना देना नहीं है यहां पर यह समझ रहा है जान रहा है, यह सब को जानते हुए भी आपके साथ लगातार injustice किये जा रहा है इनको पता है कि आप आपके साथ क्या हो रहा है, इनको पूरी तरीके से पता है, आप बहुत अकेलापन महसूस कर रहे है, आपकी लाइफ में कोई नहीं है, आपको मतलब आपका दिल जट पटा रहा इस connection से बाहर जाने के लिए जट पटा रहा है, यह आप समझते हो बिट यह इनसान divine feminine के energy ऐसी है कि अगर तू इतना मजबूर है DF के प्यार में इतना मजबूर है कि अगर DF के सिवार रह नहीं सकता तो DF के लिए कोई action ले तो यहाँ पे action का card बिलकुल reverse में आया है, ace of sorts यह person कोई भी action आपके लिए नहीं लेना चाता है मगर यह आपको फसा के जरूर रखना चाता है, यह चाता है कि किस भी तरह से आपको फसा के रख दिया जाए, थोड़ा सा जब जब आप बहुत जट पटाते होंगे यह जो इनसान आपको थोड़ा सा प्यार दिखाता होगा unconditional love दिखाता होगा लेकिन दूर से ना आपको यह attention देता है ना मिलता है जिसकी वज़े से लगाता है आप दोनों के जगड़े होए जगड़े होए जगड़े होए जगड़े होए क्योंकि इस connection में कोई भी commitment नहीं है यह person अपनी आजादी को freedom को नहीं खोना चाहता है साथ में यह आपको भी आजादी महसूस नहीं करवाना चाहता है यह चाहता है कि आप किसी और connection में जाओगे इस डर से यह बिल्कुल मतलब इसकी रातों की नीन होड़ चकी है इनको ना रातों को नीन आती है नचैन आता है बस 24 घंटे यह इनसान यही सोचता है कि किस तरह से आपको रोका जाए कि किस तरह से आपको without commitment रोका जाए यहाँ पर यह इनसान बिल्कुल भी commitment देने के mood में नहीं है यह इनसान चाहता है कि अपनी जो marriage है उसमें भी यह बना रहे connected रहे साथ में आपसे भी connected रहे साथ में भी आपसे भी connected रहे आपकी सारी भावनों को यह समझते हुए भी अंदेखा कर रहा है divine feminine यहाँ पर क्या चाहते है? divine feminine यहाँ पर freedom चाहते है, divine feminine बहुती wise energy में यहाँ पर है इनको लगते है कि अगर कोई चीज possible नहीं है, मतलब इनकी mentality ऐसी है कि मुझे चीज कोई मांगनी नहीं है, मेरे नसीब में अगर कुछ होगा तो वो मुझे मिल जाएगा बट कोई भी illegal connection कोई भी जिसे कहते है extra marital affair या कोई भी गलत रिष्टे में advanced feminine जाना नहीं चाहती है advanced feminine को लगते है कि जो मेरे लिए सही नहीं है, जो society के हिसाब से सही नहीं है, वो मैं नहीं करूंगे मेरे उपर अगर कोई रोप आता है injustice का या मैं किसी extra marital affair में हूँ अगर मुझे ये कोई कहता है तो मुझे ये बरदाश नहीं होगा, इसलिए ये किसी भी ऐसे connection में नहीं जाना चाहती, जहां पे कोई extra marital affair हो, illegal connection हो तो ये उस चीज़ से बचनी की कोशिश में फिराख में है और अपनी energy को save करना चाहती, ये नहीं चाहती कि ये इसी भी ऐसे person के हते चड़े जो इनका use करें, जो सिर्फ use करें, ऐसे person के हते ये नहीं चड़ना चाहती है, ये इस connection में दुखी है, sad है, ये जानती है कि ये twin flame connection है, ये प्यार कभी छूटने नहीं वाला है, बट इन्होंने अंदर से अपने आत्मा को पलट लिया है, मतलब ये जानती है कि ये कभी भी यहां तक पहुँच नहीं सकती, या इनको अब ऐसा लगने लगा है कि DM इनके साथ कभी भी justice नहीं करेगा, वो अपनी emperor की energy में ही रहेगा, और ना वो कभी आपके लिए कोई action ले पाएगा, ना वो third party को छोड़ पाएगा मतलब ये actionless इनसान है, बिल्कुल इनकी life में कोई भी action नहीं हो सकता, ये third party के साथ भी इसके जगड़े होते हो, आपके साथ भी इसके जगड़े होते हो, यहां पर gossip की energy बहुत ज़्यादा है यहां पर बहुत लोगों का involvement है, जिसकी वज़े से बहुत heartbreak हुआ है, यहां पर divine feminine का क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा लोगों की बाते इस connection में सुननी पड़ी है बट इसका कोई भी effect जब अपने DM पर नहीं दिखता है इसकी वज़े से ये person जो है, बहुत ही दुखी divine feminine के नाची है और वो manifest कर रहे हैं कि अगर बहुत कोई मेरे नसीब में नहीं है अगर कोई मुझे accept नहीं कर सकता तो मुझे जाने दो इस connection से मुझे आज़ाद करो इस तरह की इनकी नाची है बट ये बहुत ही शातर दिमाग से रोके हुए है divine feminine को क्योंकि ये आप से प्यार करते हैं लेकिन इस प्यार में जो है कभी भी आपके लिए ही नहीं सोचा गया गया आपके लिए आपके future के लिए आपकी married life के लिए आपनी भावनाओं के लिए आपके sexual life के लिए या जो भी हो आपके सपनों के लिए यहाँ पे कभी भी आपके बारे में नहीं सोचा गया है आपके साथ यहाँ पे लगातार injustice हुआ है देखें यहाँ पे judgment, justice का काड़ा, eight of cups का magician, मतलब यह अपनी manipulation में इसको जो चाहिए वही यह person को करता है ना आपके बारे में कभी इसने सोचा है और आगे भी सोचने की इसकी जो है energy नहीं है कि आगे के लिए भी यह कोई future plan करे, कोई marriage का plan करे या third party को छोडने का plan कि ऐसा कोई भी plan इनके दिमाग में नहीं है, क्योंकि इनको अपने stable connection, जो live connection है जो merit connection है वहाँ पर इनको टिके रहना है वहाँ की जो life है उसको यह किसी भी हाल में disturb नहीं होने देना चाहते है चाहिए divine feminine कितिनी भी disturb हो जाए, mentally disturb हो जाए कुछ भी हो जाए, लेकिन यह DF को छोड़ेंगे भी नहीं यह DF को छोड़ेंगे भी नहीं यह उसको हर way में आपको मतलब इस connection में फसाय रखने के लिए हर वो magic, हर वो कोशिस, सामदाम, दंडभेत यह करते हैं, किसी भी way में आपसे connected रहना चाहते है आपको यह छोड़ना नहीं चाहते है यहाँ पे बिल्कुल दम गुटा चाहर है डवन फैमिनन का जो कि लिटरली प्रे कर रहे हैं कि जिस connection में कुछ नहीं है, उस connection में मुझे भागना है इस connection से मैं दिल से cut-off हो चुकी हूँ, मन से cut-off हो चुकी हूँ, लेकिन यह इनसान मेरा लगतार पीछा किये चार रहा है इस तरह की डवन फैमिनन के अनाची है डवन फैमिनन अपने आपको हील करना चाहती है, कहीं न कहीं यह ड्रेन महसूस करती है जब भी इस परसन से हो सकता है आप connect हो, आपको बहुत जदा ट्रेन महसूस होता है, आपका जघडने का भी मन करता है, हो सकता है आप जघडती भी हो, लेकिन इससे इस इनसान को कोई भी फरक नहीं पड़ता है, कहीं यहां पर इसको कुछ भी करके बस चाहिए कि मुझे इसको जाने नहीं देना है इसके साथ क्या करना है वो भी मुझे नहीं पता है लेकिन मुझे इसको जाने नहीं देना है कुछ भी करके मुझे इसको जाने नहीं देना है मैं अपने जो हो present connection में ही रहूंगा लेकिन मैं DF को जाने नहीं दोंगा इस तरह के ये energy है क्योंकि आप से इनको जो soul voice, soul की उर्जा मिलती है जिसको ये खोनी नहीं देना चाहता है मतलब इसके दिल में खाली बना आ जाता है अगर आप इनकी life से चली जाओ तो literally ये इनसान destroy हो जाएगा, खतम हो जाएगा इसको पता है कि अगर सीने से heart निकल जाए तो क्या हो सकता है तो इनको लगता है कि आपके सिवा कुछ भी नहीं आपके उर्जा के सिवा ये इनसान जी नहीं सकता तो as a उर्जा के लिए, सिर्फ उर्जा के लिए ये person energy के लिए आप से connected है बाकि इससे आपको कोई लेना देना नहीं है आपके future से, आपकी भावनाओं से, आपके safety से या आपके लिए समाज में कुछ गलत भी हो रहा है तो इस person को उस चीज़ से कोई लेना देना नहीं इसको हर हाल में ये जानता है कि इसने जो तलबार फैक दी है बिल्कुल कि इसको action नहीं लेना है especially ये marriage के लिए तो कभी भी कोई action नहीं लेगा आपसे बट ये किसी भी हाल में अपनी पूरी ताकत लगा देगा आपको फसा के रखने के लिए कि आप किसी और connection में ना जाओ आपके साथ क्या करना है ये इनको खुद अभी भी नहीं पता है बट आपको किसी और connection में नहीं जाने देना है किसी और से connect नहीं होने देना है इसलिए ये person आपसे connected है इसको सबसे ज़्यादा डर है कि आप चले जाओगे और आप किसी ऐसे connection में चले जाओगे कि इनको cut up कर दोगे तो इस डर से ये person आपको छोड़ नहीं रहा क्योंकि इसको डर है कि आप कहीं और चले जाओगे सबसे बड़ा डर दिन रात इनके दिमाग में यही है जो इनको सोने नहीं दे रहा सांस नहीं लेने दे रहा या इनको एक तरह के से अंदरी अंदर खतम किया जा रहा है कि वो समझते हैं कि किसी भी किसी भी वक्त ये glass हाथ से गिर जाएगा तो इसको पकड़ गे रखना बहुत ज़रुई है इस तरह की energy है अगर आप भी अपने person की energy जानना चाहते हैं तो 369 पर question 369 यहाँ पे रहेगा और रेकी सीख सकते हैं मेरा Delhi Inner Work का meditation बिल्कुल magic है Twin Flames का reunion तुरंत हो जाएगा उससे reunion का मतलब मिल जान, मिलना, जुलना marriage नहीं है reunion का बहुत अलग मतलब है अगर आप भी अपने person से reunion करना चाहते है magic को देखना चाहते है तो मेरा Delhi Inner Work का meditation खरी दिये वो एक voice magic है उसका voice सुनते है आप का DNA जो है activation हो जाएगा चक्रा vibrate करने लग जाएगे वो एक blessing है दोस्तों उसको blessing की तरह use कीजिए और जरूर खरीदे 1200 रुपे उसका prize है दोस्तों शनिवार और रविवार हर Saturday और Sunday को जो है past life regression लिये जाने वाले है अगर आप single session अटेंड करना चाहते हो तो 500 रुपे फीज है और अगर आप 10 session अटेंड करना चाहते हो तो जरूर आईए आकाशिक reading भी आप मुझसे सीख सकते है और असको भी सीख सकते है अगर कोई भी crystal bracelet खरीद ना हो तो भी आप contact कर सकते है Thank you so much